जी हाँ, आप Janmanch न्यूज़ पर इन दिनों लगातार देख रहे हैं निशांत और डोली से जुड़ा हुआ खबर। हमने इससे पिछले वाली खबर में आपको दिखाया कि कि किस तरह से निशांत के पापा मान ही नहीं रहे हैं कि डोली की शादी निशांत से हुई है। निशांत के पापा यहां तक कहते हैं कि निशांत की उम्र महज चौदह ही वर्ष है, यानी कि निशांत बच्चा है। आपको पता है इस दुनिया में डोली नहीं रही। डोली की डेड बॉडी रहस्यमयी हालात में मिली थी, जिसके बाद यह एक गुत्थी बन गई है कि डोली ने आत्महत्या की या फिर उसकी हत्या हुआ है। लेकिन मैं निशांत के पापा को जवाब देना चाहूँगा। निशांत के पापा जो कहते हैं कि निशांत की शादी डोली से नहीं हुई है, तो इस वक्त जो आप स्क्रीन पर तस्वीर देख रहे हैं, यह तस्वीर है निशांत के घर का। जी हाँ, तस्वीर में आप साफ देख सकते हैं निशांत की मम्मी और डोली, एक तरफ सास दूसरी ओर बहू। तो क्या निशांत के पापा इस तस्वीर को भी झुठला देंगे? एक तस्वीर को आप और देखें, यह तस्वीर है निशांत के भाई प्रशांत का और निशांत की बहन का। तस्वीर में आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये लोग घुले मिले हैं। क्या यह तस्वीर झूठ बयां कर रही है? क्या निशांत के घर डोली कभी गई ही नहीं? निशांत के पापा हर बातों को, हर सवालों को इग्नोर कर रहे हैं। उनका साफ-साफ कहना है, मैं डोली से कभी मिला ही नहीं, मेरा परिवार डोली को जानता ही नहीं। तो फिर यह तस्वीर निशांत के घर से कैसे लिया गया है? निशांत के पापा कहते हैं कि निशांत बच्चा है, महज चौदह साल का है। लेकिन इस तस्वीर में देखिए, निशांत के गोद में एक बच्चा है। वह बच्चा डोली की बहन का है जो निशांत गोद में लिए हुए है। निशांत के पिता कहते हैं कि निशांत चौदह वर्ष का है, लेकिन तस्वीर में निशांत को आप देखिए, क्या चौदह वर्ष बच्चे को चेहरा पर मूछ आ सकता है क्या? क्या दाढ़ी आ सकती है क्या? लेकिन निशांत को देखिए, उसके मूछें भी हैं, दाढ़ी भी हैं। कहीं से नहीं लगता है कि निशांत चौदह वर्ष का बच्चा है या बच्चा एडल्ट है या बच्चा बालिग है। मैं निशांत का विरोध नहीं कर रहा हूं, ना ही डोली को समर्थन कर रहा हूं। मैं समर्थन कर रहा हूं सच का।
क्या निशांत के पिता सच कह रहे हैं? निशांत के पिता कहते हैं कि डोली निशांत के घर कभी नहीं आई, तो यह तस्वीर कहां से आ गई? निशांत खुद यह तस्वीर लिया है। तस्वीर में आप देख सकते हैं कि डोली निशांत के मम्मी के साथ है, डोली निशांत के बहन के साथ है, डोली निशांत की जो बहन की जब शादी हुई थी उस समय साथ है। निशांत का डोली का भी घर आना जाना था और डोली का भी निशांत का घर आना जाना था, या कहीं से भी झुटलाया नहीं जा सकता है। आपने कहा कि निशांत का इंटरव्यू लीजिए, मैंने कोशिश किया, आपको पता ही है निशांत इस वक्त बेऊर जेल में बंद है। तो हमने निशांत के पिताजी से बात करने की कोशिश किया, कई मशक्कतों के बाद इनसे बात हुई। आप इनके बातों को अगर गौर से सुनेंगे तो पता चलेगा कि ये कोशिश कर रहे हैं अपने निशांत को बचाने को। आखिर निशांत के पापा निशांत को क्यों बचाना चाह रहे हैं? अगर निशांत ने डोली की हत्या नहीं किया है तो फिर निशांत के पापा क्यों मुकर रहे हैं? निशांत के पापा क्यों दावा कर रहे हैं कि मैं निशांत का उम्र 14 वर्ष साबित कर दूंगा कोर्ट में? और मैं निशांत के पापा को मैं ये बताना चाहूंगा कि ये तस्वीर को आप ध्यान से देखिए, क्या लड़की कोई पागल है जो मांग में सिंदूर और गले में मंगलसूत्र डालकर घूमते रहेगी? इसके पिता कहते हैं कि सर्टिफिकेट दिखाइए, तो फोटो से कोई बड़ा सर्टिफिकेट होता है क्या? हाँ, फोटो से कोई बड़ा सर्टिफिकेट होता है क्या? फोटो में साफ साफ देखिए, निशांत के पापा ये आपकी बीवी ही है ना, निशांत की मम्मी ही है ना, या पूरा परिवार आप ही का है ना। आपको लगेगा कि मैं पर्सनल हो गया हूं, मैं पर्सनल नहीं हुआ हूं, आपके बातों का जवाब दे रहा हूं। आप हम पर ही आरोप लगा रहे हैं कि मैं एक तरफा खबर दिखाता हूं, मैं सभी का पक्ष दिखाता हूं, लेकिन जो सच है उसे मैं ज्यादा दिखाता हूं, क्योंकि यही मेरी सच्चाई, यही Janmanch न्यूज की पहचान है। और आपका सच क्या है दर्शकों के सामने है। निशांत के पापा साफ साफ मना कर रहे हैं, निशांत के पापा का साफ कहना है निशांत का उम्र 14 वर्ष है। दर्शकों, अगर निशांत के पापा कोर्ट में सही साबित हो जाते हैं तो निशांत छूट जाएगा। कोर्ट भी मानेगा कि यह बच्चा नाबालिग है, इसे छोड़ दिया जाए। निशांत भले देश की अदालत में छूट जाए, लेकिन ऊपर जो बैठा हुआ अदालत है ना, उससे कभी नहीं बच पाएगा। उसका आत्मा ही जानता होगा कि निशांत की उम्र 14 वर्ष है या फिर 18 वर्ष से ऊपर का है। निशांत के पापा डोली के ऊपर आरोप लगाते हैं कि डोली ही ने निशांत को बरगलाया, तब निशांत पटना गया।
एक तरफ डो एक तरफ निशांत के पिता कहते हैं कि मैं पटना आज तक नहीं गया, मेरा बेटा पढ़ने को गया, मेरा बेटा पटना में पढ़ाई कर रहा था। तो अंकल जी ये तस्वीर कहाँ से आ गई? अगर आपका बेटा पटना में पीएचडी करने के लिए गया था, ये तो ये कौन सा पीएचडी कर रहा था? रील्स पे कौन सा वीडियो बनाकर डाल रहा था? यूट्यूब पे कौन सा वीडियो अपलोड कर रहा था? कभी आपने बेटा से पूछा कि बेटा मैं तुम्हें पीएचडी के लिए भेजा हूं और तुम ये क्या गुल खिला रहे हो? अगर मैं इस खबर को नहीं दिखाऊंगा ना तो जनता को लगेगा कि निशांत के पिता काफ़ी महान दिल के इंसान हैं, काफ़ी नेक ख्याल है उनके दिल में। लेकिन यह तस्वीर के आधार पे मैं कह रहा हूँ, ये जो तस्वीर दिखाया जा रहा है स्क्रीन पे, इसके आधार पे कह रहा हूँ कि ये निशांत की मम्मी है जो डोली मिली है। मैं इस खबर को इसलिए दिखा रहा हूँ कि डोली की सच्चाई दुनिया के सामने होनी चाहिए। डोली ने निशांत से रची थी शादी, या सच है। निशांत के पिता भले ना माने, लेकिन यह तस्वीर सब चीज बयां करती है कि डोली निशांत की थी। और यह भी सच है, निशांत रहते हुए डोली ने अपनी जान गंवा दी। अगर निशांत चाहता तो डोली नहीं मरती। निशांत की वजह से डोली ने अपनी जान दी। डोली की हत्या हुई है या फिर डोली ने आत्महत्या किया है या जांच का विषय है, अब तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट सार्वजनिक नहीं किया गया है। लेकिन इसके बावजूद भी निशांत के पिता निशांत को कह रहे हैं कि मेरा बच्चा नाबालिग है, मेरा बच्चा 14 साल का है, मेरा बच्चा तो अभी धीरे-धीरे बड़ा होना ही शुरू हुआ था। लेकिन तस्वीर में आप देख सकते हैं इस बच्चा का कमाल। हर शादी विवाह में जाना, अटेंड करना, रिश्तों को समझना। 14 वर्ष के बच्चों में क्या समझ होता है क्या रिश्तों का? वो तो अभी खेलने कूदने और पढ़ने का उम्र होता है। या इनके ब्लॉग्स को देखिए आप, इनके मैच्योरिटी को देखिए आप, तो समझ में आता है कि निशांत मैच्योर लड़का था। निशांत डोली से बड़ा है। अक्सर लड़कियों के चरित्र पर सवाल उठाया जाता है, लड़की ही गलत होती है, लेकिन इस केस में लड़की गलत नहीं है। लड़की ने अपना जान लुटाकर निशांत से प्यार किया और निशांत बेवफाई किया। इस वाकया से समझ सकते हैं जिस तरह से निशांत के परिवार वाले मुकर रहे हैं इस केस में। निशांत के परिवार वाले यह मानने को तैयार नहीं है कि निशांत की शादी भी हुई थी डोली से। इससे बड़ा सच क्या हो सकता है जो आपके सामने है। अगर कोई पिता को पता चले उसकी बेटा का शादी हो गया है तो क्या पिता मना कर देगा? जो पिता जिस बहू के हाथ से खाना खाया हो वो पिता मुकर गया है, निशांत के परिवार मुकर गए हैं। वो साफ-साफ कहना है कि मैं मैं डोली को जानता भी नहीं हूँ, लेकिन तस्वीर आपके सामने है। आप तय कीजिए या समाज हमारा कहाँ जा रहा है। हम अक्सर बेटियों को ही गलत ठहराते हैं, क्या बेटा गलत नहीं हो सकता है? प्रधानमंत्री मोदी जी कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन मैं कहता हूं बेटा को पढ़ाओ, बेटा को समझाओ, क्योंकि भारत में जितने भी मौतें होती हैं लड़कियों का, कहीं ना कहीं हाथ लड़कों का होता है। आज के तारीख में तो आसान हो गया है, किसी की हत्या कर दो उसको आत्महत्या करार दो, पुलिस सुलझाने में समय गुजार दे। अगर निशांत निर्दोष है तो फिर डोली दोषी कैसे? अगर निशांत इस केस में छूट जाता है ना, तो डोली के परिवार वालों को कभी न्याय नहीं मिलेगा, क्योंकि उसने अपना जिगर के टुकड़ा को गवाया, अपना बेटी को गवाया। दर्शकों, ये ना समझ लें कि हम निशांत को बदनाम कर रहे हैं। निशांत के जितने भी समर्थक हैं, इस तस्वीर को देख के डिसाइड कर लीजिए कि निशांत के परिवार वाले कितना सही कह रहे हैं। प्लीज दर्शकों, इस वीडियो को डोली के न्याय के हित में वायरल कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।